हेलो इब्रीवन मैं हूँ शिफाली लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था मॉबिलिटी एंड ट्रिफ्ट वेलसिटी आज हम पढ़ने वाले हैं डिफ्यूजन आंड करियर कॉंसेटरिशन जब हमने मॉबिलिटी पढ़ा था तो मैं आप पर चीज बताना भूल गई थी अग अगर हमें n number of scattering phenomena दे रखे हैं जो कि हमने consider क्या किये थे impurity और latest scattering हमने पढ़ा था तो अगर हमें n number of scattering phenomena दे रखे हैं और उनकी जो mobility है वो है mu1, mu2 and so on तो उस condition में हम लोग जो resultant mobility निकालते हैं वो हम निकालेंगे इस formula से तो यह हमारे resultant mobility का formula है माननों हुझे दो mobilities दो phenomena दे रखे हैं जिनके mobility है mu1 and mu2 तो resultant mobility क्या हो जाएगे mu1, mu2 divided by mu1 plus mu2 अब हम units पर देख लेते हैं mu क्या होता है drift velocity divided by electric field velocity के unit क्या होती है meter per second और electric field की value होती है sorry unit होती है volt per meter तो यहां से अगर हम unit देखें तो unit क्या होगी meter square per volt second तो यह होगे mobility की unit अब हम आज का लेक्चर शुरू करते हैं और diffusion डिसकस करते हैं कि diffusion क्या होता है diffusion को अगर मैं define करूं तो केसे define करूंगी movement of charge particles from higher concentration to lower concentration region in a material movement of charge particles from higher concentration to lower concentration region for example अगर हम समझे मैंने एक वाटर बी कर लिया और उसमें में कि आपर में आदाट कि मिक्स कर रहे हो मानदीए मैंने ass vrij时候 c'. getting chegar to more water level when was leading up to the street each अगर Dare 分द रिरी कि उपचुर करेंगे presence ज़न we wr data between rehelling Au cuisine off हम समझते हैं who that diffusion को किस तरह से ृलेट करेंगे देखो अगर मैं को talk करूं तो हम दो तरह से कर सकते हैं uniformly & non uniformly अच्छा अगर मैंने यहां बोला higher concentration to lower concentration तो यानि कि यहां पर concentration gradient होगा कुछ तभी क्या होगा diffudent अब हम देखते ही uniform doping मैंने यह material ले लिया और मैंने यहां पर कौन सी doping किये कौन से material हुआ यह एंटाइप material और यहां पर मैंने क्या क्या है uniform doping यह मैंने length of semiconductor माली तो अब हम देखते uniform doping का क्या मतलब है doping atoms पर centimeter cube यह हम बोल सकते हैं doping atoms per unit volume और constant तो यहां पर अगर मैं concentration gradient के बात करूं मैं इसको ले ले लेते हूं तो यहां पर concentration gradient क्या हो गया dn by dh यहां पर 0 हो गया क्योंकि अगर हम semiconductor की यहां पर यहां पर क्या होगा तो मतलब uniform doping के केस में कोई diffusion नहीं हो रहा है अब हम देखते हैं non uniform doping माल लोगे ने semi conductor को कुछ इस तरह से डॉप किया इस तरह से हमने semi conductor को डॉप कर लिया तो यहां पर क्या है higher concentration है और यहां पर क्या है है lower concentration है तो यहां पर क्या होगा electrons जो है वो मूँ करेंगे higher to lower concentration अब electrons अब मूँ करेंगे मान लोग जो donor लेवल पर जो electron से वो मूँ करें higher to lower concentration तो यहां पर क्या होगा electron का diffusion हो रहा है अब हम देखते के यहां पर net current फो होगा यह नहीं होगा जब कि मैंने यहां पर क्या कोई electric field apply किया है नहीं किया है इलेक्ट्रों कहां से का जा रहे है higher to lower concentration जब electrons यहां पर जा रहे है तो क्या हो रहा है यहां पर क्या हो रहा है positive charge और इधर क्या होगा नेगेटिव चार्ज तो अब हम देखें यहां पर मैंने माल लिया कि यहां पर जो है इलेक्ट्रोन्स आगे और यहां पर क्या हो गए फोल्स क्रियेट हो गए तो इलेक्ट्रोन्स का डिफिशन हुआ वापिस क्या हो रहा है यहां पर इलेक्ट्रोन्स पर फोर्स लग रहा है तो यहां पर electrons पर force लग रहा है वापपिस किधर? in the direction of... in the opposite direction of electric field. electric field ती direction क्या होगी? amt lets max plus to minus. ये है intoまで electric field. तो electrons वापिस से positive terminal की तरफ force experience कर रहे. तो यहां पर क्या होगा? जो diffusion current है, वो इसे वहाली current से क्या हो जाएगा? कैंसिल हो जाएगा तो यहां पर जो नेट करेंट है वो फिर भी यहां पर क्या है जीरो है जब तक कि हमने कोई भी external field apply नहीं किया है तो यह हमने सबस्च लिया diffusion अब एक बार हम लोग जो है करण की जो direction हम देते हैं वह एक बार समझ लेते हैं सबसे पहले मैं बात करेंगे अगर मैंने electric field की direction यह ली दी तो अब हम देखते हैं कि electrons और फोल्स का जो drift movement है वो कैसे होगा इलेक्ट्रों किदर मूब करेंगी इलेक्ट्रों की अब मैं drift की बात करूं तो इलेक्ट्रों की दे मूब करेंगी अपोजिट तो एलेक्रिक फिल्ट और जो डायरेक्शन होगी करेंट की वह आई इडी में उसको बोल दिया वह कहां होगी electron की जो direction है movement की उसके अपोजिट अब हम अगर होल्स कंसिडर करें तो होल्स के अगर हम drift के बात करें तो होल्स का drift का होगा इंडर डायरेक्शन और इलेक्ट्रिक फिल्ड यारी कि होल्स का जो drift है वह इधर ही हो रहा है और जो करेंट है होल्स की drift करेंट जिसको की मैंने IHD से रिप्रचेंट कर दिया है वह भी किदर होगी इधर ही होगी होल्स किदर हो करेंगे positive to negative क्योंकि वह positive चार्ज है तो नेगिटिव टर्मिनल की तरफ अट्रेक्ट होंगे अब हम बात करतें distribution की तो diffusion के लिए हमें क्या consider करना है concentration gradient यहां फिर मिनें लेंथ मानली semiconductor क्यों फॉइश रहा है तो जीरो से एक्स की तरफ जब वैरी कर रहा है concentration gradient को क्या वैरी कर रहा है मिने मानली हो decrease हो रहा है यान आ कि यहां पर concentration high और X तर तक जाने पर क्या हो हुआ है का लो हो रही है तो इस case में हम देखते हैं कि N क्या है यहां पर Electrons तो इस case में हम देखते हैं कि Electrons का Diffusion क्या से हो रहा है Electrons का Diffusion कहा होगा Higher Concentration to Lower Concentration और इसकी जो करंट है Diffusion Current वो कहा होगी आपोजिक टू मुमेंट ऑफ एलेक्ट्रॉंस सिमिलरली अगर हम डीपी बाइडी एक्स देख लें होल्स के लिए वापिस से मैंने कंसेंटेशन ग्रेडेंट के हम आले हैं यहां पर जीरू सेमिकंडुक्टर की लेंद के साथ हो क्या हो रहा है डिक्रीज हो रहा है तो डिफ अब नहीं तो यह दियार रखिएगा तो होल्स के डिफ्यूजन करेंट जो है वो कि दर होगी इधर ही होगी तो यह जो फेनोमेना हमने करण का देखा था आप हो यहां से भी देख सकते हैं अब हम नेक्स प्रिखेंगे करें कॉंसेंट्रेशन और करें कॉंसेंट्रेशन के करें हम फॉर्मुली देखेंगे करें करें कॉंसेंट्रेशन के फॉर्मुली डेराइव करने से पहले एक डेफिनिशन है जो कि मैं आपको बताना चाहते हूं कंपन सेटेट सेमी कंड़क्टर अब कंपन सेटेट सेमी कंड़क्टर क्या होता है हम देखते हैं मान दो हमने डॉपिंग की थी तब हमने क्या क्या था या तो एंट ट्रिंसिक सेमी कंड़क्टर में एंट टाइप और पी टाइप दोनु तो एंट्रिंसिक का रहा है इंट्रिंसिक बेहीर। कौन सा बहुत है है और यहां पर बोथ एंड टाइप एंड पी टाइप इंपूरिटीज आर डोग्ड तो यह हो गया हमारा कंपेंसेटिड सेमिकंडॉक्टर अगर आपको कहीं पर नाम दिखें कंपेंसेटिड तो मतलब है जो हमने एंड टाइप की एंड की है यहां पर मैंलों दोनॉर इंपूरिटी जो है वो क्या है यहां पर क्ट्र से ज़्यादा है उसंदिशन में क्पेंसेटिड न यहां वह पहलू क्ट्र से ज्यादा हो लोग्टिश है यह हमने समझ लिया compensated semiconductor अब नेक्स्ट रम देखते हैं करियर पॉंसेंट्रेशन क्या होता है करियर कॉंसेंट्रेशन नंबर और करियर पर यूनिक वॉल्यूम उससे हम क्या बोलते हैं कॉंसेंट्रेशन तो सबसे पेले जो है हम पढ़ते हैं चार्ज्ट नूट्रालिटी एक्वेशन चार्ज्ट नूट्रालिटी एक्वेशन जो है उससे मैं यहाँ पर लिख देती हूं न क्या है यहाँ पर नमबर ओफ इलेक्ट्रों पी क्या है नमबर ओफ खोल्स पर यूनिक वॉल्यूम या पर सेंटिमीटर क्यूब न क्या है यहाँ पर नमबर ओफ एक्सिप्टर आयन्स पर सेंटिमीटर क्यूब और नमबर ओफ डोनर आयन्स पर सेंटिमीटर क्यूब अब देखो, P तो है positive charge, N है negative charge, donor क्या है, drop and datum क्या होता है, वो तो होता है neutral, लेकिन donor के अगर हम बात करें, donor क्या होता है, electron, जो है वो देता है, electron को donate करता है, तो electron को donate करने पर negative charge लिव हुआ, तो यहां पर क्या है, create हुआ, positive charge, इसलिए हमने यहां पर P के साथ, donor जो consultation उसको add किया है, और N के साथ similarly, acceptor consultation को यहां पर add किया है, तो यह हो गई charge neutrality equation, अब हम देखता है, different-different semiconductor के लिए हम career consultation निकाते हैं, तो सबसे पहले मैंने ले लिए हां पर N-type semiconductor, N-type semiconductor में क्या होगा, acceptor ions नहीं होगे, यानि कि N-A क्या होगया यहां पर? 0, तो, और साथ ही हम हम क्या करते है, majority करें concentration कौन सी होगी है, majority करें कौन से है, यहां पर? N-type ने Electrons है, तो majority करें concentration कौन सी होगी, N, तो हम maa section लोग लगाते हैं, मैंने बोल दिया N-type के लिए जए electrons है, से एक्षाल कारेशना, और प्रेच्छर के रS, षिसको मैंने प्रेशन से phenomenon, यहां से एक्षाल के सब्सक्राइइ, मैंने मैंन 설ेया,urst प्रेच्छर के शचर्ण करता है ईसको मैंनेbuat क्षाल मैंने एक्षाल में से यहां से कारेज़िए इसको मैंने बोर दिayा। इसको मैं equation 2 ले लेती हूँ, इसको equation 1 ले लेती हूँ, इसको equation 1 ले लेती हूँ, अब यह जो दोनों चीज़े हैं, यहाँ पर replace करने है, equation 1 में, तो equation 1 से अबर हम देखें, तो हमें क्या मिलगा है, n d plus n i square upon n n equals to, n a तो क्या है, 0 है, n n, solve करेंगे हम further, तो यह हो जाएगा, n n square minus n d multiplied by n m minus n i square equals to 0, यह क्या बन रही है, हमारे पास, quadratic equation, quadratic equation का क्या होता है, x square minus bx plus c, अगर मैं इसको solve करूँ, तो यहाँ से हमें x की क्या-क्या values मिलेगी, minus plus, minus b plus minus root b square minus 4ac upon 2a, यह है x square, तो उसी तरह से हम solve करेंगे, तो यहाँ से हमें n n क्या मिलेगा, n d plus, यहाँ पर हम only positive value consider करेंगे, अभी बताती हूं क्यों करेंगे, minus b square, n d square plus 4n i square by 2, यह मिल गया हमे, अगर मैं यहाँ पर negative consider करती ही, तो क्या होता, n d square plus 4n i square, यह हमेशा क्या होगा, n d से जादा होगा, यह equal होगा, जादा ही होगा, n i कितना भी छोटा हो, negative तो नहीं होगा, n i square, तो यह क्या होगा, n d से जादा होगा, तो उस case में concentration क्या हो जाएगी, negative हो जाएगी, जो क्या possible नहीं है, इसलिए मैंने हाँ पर only positive sign जो है, तो अब हम इसको further अगए solve करें, तो यह हो जाएगा, n d by 2, plus root of n d by 2 square, plus ni square, तो यह हमने, क्या निका लिया, majority color concentration in n-type semiconductor, majority color कौन से होते हैं, electrons, तो यह हमने concentration of electrons निका लिया, n-type semiconductor में, अब हम देखते हैं, कि, यह तो हमने कपकी बात करी, जब बिल्कुल normal doping है, अब हम देखते हैं, कि जब heavy doping होगी, तो क्या होगा, हेवी doping, जब heavy doping होगी, तो क्या होगा, n d, जो है, intrinsic concentration से बहुँच जाद होगा, देखो, इन चनल जो value होती है, intrinsic concentration की, वो कुछ 10 to power 10 की proportion में होती है, एक्जेक्ट value नहीं है, कुछ 5 into 10 to power 10 per centimeter cube होती है, तो, यहाँ पर मैं only 10 to power 10 लिख रहे हूँ, तो, हेवी doping जब होगी, तो, n d, जो है, 10 to power 15, या 10 to power 16 की proportion में होगा, तो, उस condition में क्या होगा, n d बहुत जाद होगा, n i से, तो, यहाँ पर n n क्या हो जाएगा, इस equation से, अगर हम n n यहाँ पर लिखें, तो, क्या हो जाएगा, n d by 2, plus, root of, n d by 2, का whole square, n i square, जो है, वो, क्या हो जाएगा, neglect हो जाएगा, तो, इस condition में, हमें, क्या मिला, जो majority करें, concentration मिली, वो हमें, किसके equal to मिली, डोनर की, जो concentration है, उसके equal, यहाँ से, अगर हम minority करें, concentration ही काले, तो, हम simply क्या करेंगे, n i square by n n, similarly, यहाँ पर भी क्या होगा, p n, n i square by, n d, n n क्या है, यहाँ पर, n d, तो, इस तरह से, हमने, यह, हैवी, डोपिंग के लिए, देख लिया, अब हम देखते हैं, अब हम देखते हैं, अब हम देखते हैं, अब हम देखते हैं, यहाँ पर देखते हैं, तो, जैसे, हमने, n ताइप के लिए देखा था, similarly, p n को, मैंने यहाँ पर क्या रिप्लेस कर दिया, n i square by n n equals to n a plus n n, further हम solve करेंगे, तो, यहाँ से, हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा, equation n n square minus n d minus n a, n n minus n i square plus to 0, तो, हमें यह quadratic equation जो है, यहाँ से मिल रही है, simple, अगर हम लोग इसको solve करेंगे, बिल्कुल इसे तरह से, तो, यहाँ से हमें n n क्या मिलेगा, minus b plus root b square plus 4ac divided by 2, further, अगर मैं इसको simplify करूं, तो, यह हो जाएगा, n d minus n a by 2, plus root of n d minus n a by 2, whole square plus n i square, यह हो गया हमारा formula, किसके लिए, compensated and type के लिए, और हमें यह formula जो है, याद रखना है, और यहाँ पर minority career concentration कितनी होगी, n i square by n n, आप देखो, आपको यह formula थ्यान रखने के जरूरत नहीं है, जब हम only in type के बात करें, तो, acceptor, i n की जो concentration है, उसको zero कर देंगे, तो, यह क्या हो जाएगा, n d by 2, n d by 2 square plus n i square, और p n तो, सेम ही है, उसके बाद हमने, क्या देखा था, heavy doping देखा था, heavy doping होगा, तो, क्या होगा, acceptor तो, 0 ही सही, और nd जो हो जाएगा, वो greater than greater than n i हो जाएगा, तो, उसके बाद वापिस से क्या निकल जाएगा, n n, nd के बाराबर, तो, इसी formula से, हमने, दोनों निकाल लिए, तो, यह हो गया, compensated n-type, similarly, अब हम, p-type के लिए, करें, concentration जो है, derive करेंगे, तो, सबसे पहले, जो है, मैं, compensative के लिए, derive कर जी हूँ, और, फिर मैं, उसी से, directly, next formula आपको बताँगे, compensated p-type, वापे से, क्या होगा, ना तो, donor concentration 0 है, ना ही, acceptor concentration 0 है, यहां पर मैंने क्या ले लिया, majority career क्या है, यहां पर, holes है, और minority career क्या है, यहां पर, electrons है, तो, mass section लो लगाया है, मैंने तो, np multiplied by p-p equals to ni square, तो, यहां से, मैं, minority career को लग सकती हूँ, ni square by p, अब हम क्या करेंगे, equation जो है, first उसमें replace कर देंगे, तो, यह हो जाएगा, nd plus, p equals to na plus ni square by p, further solve करने पर हमें, जो equation मिलेगी, वो मिलेगी, nd minus na, minus ni square equals to 0, क्या solution हैंगे इससे, na minus nd plus root na minus nd square plus 4 ni square by 2, तो, यहां से, जो majority करें, concentration है, p type के लिए, उसको मैंने इस तरह से लिग दिया, और minority career concentration क्या हो जाएगी यहां पर, ni square by p, तो, यह type के लिए भी आपको यह formula जो है, याद रखने की जुरूरत है, अब n type में क्या था हैंपर, nd minus na था, क्योंकि n type में क्या है, donor concentration जो है, acceptor से जाधा है, यहां पर, क्या है, acceptor की जो concentration है, वो donor concentration से जाधा है, तो, यहां पर मैंने क्या लिखा है, na minus nd, जो कि हमने यहां पर derive भी किया है, तो, अब हम देखते हैं कि अगर मैंने यहां पर, only p type consider किया, तो, क्या होगा, पी टाइप जब मैं consider कर रही हूं तो क्या होगा nd 0 होगा तो उस case में हमें majority करेर concentration मिल रही है वो क्या मिल रही है n a by 2 plus root n a by two square plus n a square कि यह एक सिप्टर आयम की जो कंसेंटेशन है वह इंकर इंट्रिंसिक से बहुत ज्यादा होगी तो उसके बराबर तो अगर आप यह वो दोनों जो आपको automatically याद हो जाएंगे और बाकि आप चाहे तो यह फोर्मुला भी याद ना रखके डेराइब कर सकते हैं सिर्फ तीन स्टेप में जो है आप यह फोर्मुला इजी ली निकाल सकते हैं तो इस तरह से हमने क्या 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 करियर कॉंसेंटेशन निकाली मैज मार्क्स का आया हुआ है जो कि आपको स्क्रीन पर दिखाए दे रहा होगा मैं एक बार डिप्टेट कर देती हूं अ सिलिकोन सेंपल इच यूनिफर्म ली डॉब्ड विद तेन तो पावर सिक्स्टीन फॉस्पोरस एटम्स पर सेंटीमिटर क्यूब फास्फोरस एटम यान कि यह क्या हो गया एक्सेप्टर इम्पॉरिटी या पी टाइप इम्पॉरिटी इफ ओल्ड दोपन्स अर फुली आयनाइज्ट दे मेटीरियल इज हमें दे रखा है यहां पर डोनर कंसेंट्रेशन हमें दे रखिये 10 to power 16 एटम्स पर सेंटीमिटर क्यूब और एक्सेप्टर आयन के कंसेंट्रेशन हमें कितनी दे रखिये 10 to power 16 एटम्स पर सेंटीमिटर क्यूब तो यह हमें डोपन्स से रखिये डोनर और एक्सेप्टर अब हमने अभी क्या पढ़ा कौन सा डाइप हुआ यह है प्टेन में निकालना है कि यहाँ पर इसा हैchnittा जोkeeper केंचेशन की अ जिर्टर्डह उसा paragraphs वह निवी यह एकत्नी क्या अमरी सेट आइप शुरुट आइप में की यहाँ पर कॉल में दाइप हुआ है कि अगर क्यों में दिया हुआ है क法 10 to power 10 के मान दो यहां पर 5 into 10 to power 10 में ले रिक्यूब पर cm3 तो देखो यहां पर power 10 है यहां पर 16 है तो definitely यह क्या हुआ heavy doping हो गया heavy doping के case में क्या होगा na minus nb कौन से concentration है तो यहां से ही हो जाएगा 2 into 10 to power 16 minus 10 power 16 that is 10 power 16 atoms per cm3 तो कौन से option से है हमारा b option p type with career concentration of 10 power 16 atoms per cm3 तो इस तरह से जोए हम question को solve करेंगे तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए thank you so much